भालतिय अंत्रिक्ष अनुसंदान संगठन यानि कि इस्रों ने संचार उग्रे जी सेट तीस को सफलता पूर्वक लॉंच कर दिया है इस्रों का जी सेट तीस को यूरोपियन हैवी रॉकेट एरियन फाइफ से सुक्रवार यानि 17 जन्वरी को सुभा दो बजकर 35 मिनट पर फ्रांस के फ्रेंच गुएना इस्थित को रोव दूईप से छोड़ा गया है थोड़ी दिर बाद जी सेट तीस से एरियन फाइफ वी एटू फाइफ वन का उपरी हिस्सा सफलता पूर्वक अलग भी हो गया है और अपनी तैक अक्षा में इस्थापिक भी हो गया है 32 स्पेस इजन से इसरो का 2020 में ये पहला मिशन है इसरो के मताबिक जी सेट तीस एक संचार उपगरह है ये इनसेट 4A सैटलाइट की जगे काम करेगा आपको बतातें दरसल इनसेट सैटलाइट 4 की उम्र अब पूरी हो रही है और इंटरनेट टेकनोलोजी में तेजी से बदलाव भी आ रही है इस वज़े से ज़्यादा ताकतवा सैटलाइट की ज़रूरत थी इसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए इसरो ने जी सेट 30 लाँच किया है इस उपग्रह के लाँच होने के बाद देश की संचार व्यवस्था और मजबूत हो जाएगी इसकी मदद से देश में नई इंटरनेट टेकनोलोजी लाई जाने की उम्मीद है साथ ही पूरे देश में मुबाइल नेटवर्क फैल जाएगा जहां अभी तक मुबाइल सेवा नहीं है माना जा रहा है कि इसकी मदद से 5G इंटरनेट सेवा की देश में सुरूआत की जा सकती है जी सेट 30 जी सेट सीरीज का बेहत ताकतवर संचार उग्रह है जिसकी मदद से देश की संचार प्रणाली में और इजाफा होगा अभी जी सेट सीरीज के 14 सेटलाइट काम कर रहे हैं इनकी बदालत ही देश में संचार व्यवस्था कायम है दोस्तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही देशो दुनिया के अन्या खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए धन्यवाद